Hey there and welcome back guys इस वीडियो में हम लोग पुट और Patch method की बात करने वाले हैं। तो पिछले वीडियो में हमने गेट और पोस्ट मेथड्स देख लिए। गेट और पोस्ट मेथड किस तरीके से काम करता है ये आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो अभी समझते हैं पुट और Patch के बारे में। सो गाइस ये जो पुट और Patch है, ये दोनों का जो काम है वो सेम है, क्या करना, अपडेट करना। ओके, तो पुट और Patch दोनों का काम क्या होता है, अपडेट करवाना। अपडेट के लिए ये हेल्प करते हैं put method method भी और Patch method भी। बट अपडेट के लिए दोनों हेल्प कर रहे हैं, लेकिन दोनों की जो वर्किंग है, जो दोनों का काम करने का तरीका है या दोनों को जो बनाया गया है वो अलग-अलग पर्पस के लिए बनाया गया है। पुट जो है उसको बनाया गया है एक साथ में सारे रिकॉर्ड्स को अपडेट करने के लिए, ठीक है। ऑल रिकॉर्ड्स अगर हम लोगों को अपडेट करवाने हो तो हम लोग क्या करेंगे, पुट का यूज करेंगे। और Patch का यूज तब करेंगे जब हम लोगों को एक सिंगल रिकॉर्ड को या सारे रिकॉर्ड ना कहकर मैं क्या कहूँगा यहाँ पर ऑल कॉलम्स को अगर मुझे अपडेट करवाना हो, मतलब एक रो की सारे कॉलम्स को अपडेट करवाना हो, so I will go for put. और जब Patch करवाऊंगा तब मैं क्या करूंगा, सिंगल कॉलम को अपडेट करवाऊंगा। मतलब मैं सारे कॉलम्स की बात नहीं कर रहा हूं यहाँ पर, मैं बात कर रहा हूं सिंगल कॉलम की, ठीक है। तो पुट का काम क्या होता है, पुट का काम होता है सारे कॉलम्स को अपडेट करना, और Patch का काम होता है एक सिंगल कॉलम को अपडेट करवाना। ओके, तो नेक्स्ट चलते हैं अपन और पुट और Patch की APIs बनाकर देखते हैं। और यहाँ पर आ जाते हैं A P I dot P H P में, और ये मैं साथ ही साथ में एक ब्राउजर ओपन कर लेता हूँ। और यहाँ पर हम लोग लिख लेते हैं local host slash P H P my admin. P H P my admin पर जाकर हम डेटाबेस को देखने वाले हैं। और लास्ट वीडियोस में हम लोग ऑलरेडी यूजर्स वाली टेबल पर काम करते हुए आए हैं, तो यूजर्स वाली टेबल को ही हम यूज करेंगे। और चलते हैं WsCube Tech में। WsCube Tech में यहाँ यूजर्स नाम की एक टेबल है और ये हमारा यूजर का मॉडल भी यहाँ बना हुआ है, ठीक है। तो ये यूजर का मॉडल है और यूजर के मॉडल में नेम है, ईमेल है, पासवर्ड है, कॉन्टैक्ट है, एड्रेस है, पिन कोड है और स्टेटस है। ये सारी चीजें हैं। जब आपको सभी को एक साथ अपडेट करना हो तो आप किसको यूज करेंगे, put method को यूज करेंगे। ओके, तो यूजर्स वाले टेबल में चलते हैं और यूजर्स वाले टेबल में अभी फिलहाल मेरे पास एक ही यूजर है, एक ही एंट्री आप यहाँ देख सकते हैं। और मैं एक एंट्री और करवा देता हूँ। और जो पीछे की कुछ APIs थी वो यहाँ से मेरे पास डिलीट हो चुकी है, तो वो APIs अभी है नहीं, तो हमें एंट्री यहीं से करनी पड़ेगी। जो APIs मैंने आप लोगों को बनाकर दिखाई थी रजिस्ट्रेशन वगैरह वो वाली, तो मैं यहीं से इंसर्ट कर देता हूँ। और दो डेटा और हम लोग यहाँ क्रिएट कर लेते हैं। तो इंसर्ट पे क्लिक करेंगे और मैं एक और डेटा बना लेता हूँ WsCube Tech और info at the rate W S cube tech dot com, ठीक है। वेरीफाइड एट वगैरह छोड़ देते हैं और ये मैं कर देता हूँ इसको क्वालिटी। ओके, गो पे क्लिक कर देते हैं। तो ये सारा डेटा हमारे पास आ चुका है। इधर देखिए अभी ये यहाँ पर दिख जाएगा। ब्राउज पर क्लिक करेंगे हम लोग फिर से, तो ब्राउज पे आपको सारा डेटा दिखेगा। तो ये दोनों डेटा आ चुके हैं, दो रोज मेरे पास है अभी। और मैंने एक ये यूजर्स वाली API वापस बना ली है डिलीट होने के बाद, तो ये मैं आपको हिट करवा के दिखा देता हूँ, जिससे सारे यूजर्स निकल कर आ रहे हैं, ठीक है। सेंड पे क्लिक करते हैं तो आप यहाँ देख सकते हैं सारे यूजर्स का डेटा ये आपको दिखा देगा। और एक बार यहाँ करना पड़ेगा P H P artisan serve.
Okay PHP artisan serve से हम लोग इस एप्लीकेशन को सर्व करेंगे। ओके और अब इधर चलते हैं और सेंड पे क्लिक करते हैं। देखिए अब ये API हिट हो रही है और इस API से हम लोगों को डेटा मिल जाएगा। मतलब दो यूजर्स हैं तो दो यूजर्स का डेटा हमें यहाँ पर मिल जाएगा। ओके ये पहला यूजर है और ये दूसरा यूजर है। अब मुझे क्या करना है, मुझे किसी एक पर्टिकुलर यूजर का सारा डेटा अपडेट करवाना है। मतलब मैं अभी एक सिंगल डेटा की बात नहीं कर रहा हूं, मैं सारे डेटा की बात कर रहा हूं। तो सपोज यूजर अगर अपने अपडेट वाले एक हमने एक मैसेज भेज दिया और यहाँ कॉमा सेपरेटेड मैं एक और डेटा भेज देता हूँ, तो यहाँ से हम लोग भेज देते हैं 404, मतलब रिसोर्स नॉट फाउंड। तो जो भी रिक्वेस्ट की थी वो मिला नहीं है, इसलिए हमने 404 भेज दिया। ठीक है, अगर मुझे डेटा मिल जाता है, मतलब कि अगर यूजर मिल जाता है तो हम लोग क्या करेंगे, तो हम लोग यूजर के डेटा को अपडेट करने वाले हैं। और अपडेट करने के लिए हम क्या करेंगे, जो यूजर का डेटा मिला है, ओके, जो यूजर का डेटा मिला है उसमें नेम को अपडेट करने के लिए यूजर और arrow operator name equals to, देखिए यहाँ पर है नेम, ईमेल, पासवर्ड और कॉन्टैक्ट, पिन कोड, एड्रेस, ये सारी चीजें अपडेट करवानी है हम लोगों को। ठीक है, तो यहाँ पर लिख देते हैं name is equals to dollar request और रिक्वेस्ट में नेम, ठीक है, रिक्वेस्ट नेम। तो हम लोगों का यूजर क्या करेगा, नाम फिल करके देगा, ईमेल फिल करके देगा। अगर यूजर फिल नहीं करता है तो ये क्लाइंट साइड पर जो भी एप्लीकेशन है उसकी ड्यूटी होती है कि वो इस डेटा को फिल करके भेजे। मतलब these things can not be null. ये क्या होने वाली है, पूरे अपडेट होने वाली है। This is put API. Put API में सारी चीजें अपडेट की जाती है। तो ऐसे नेम के जैसे हम लोग ईमेल रख देंगे, यहाँ पर डबल क्लिक करके आप इसको सिलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, कंट्रोल डी के साथ डुप्लीकेट सिलेक्ट कर सकते हैं। तो एज इट इज डुप्लीकेट मैंने सिलेक्ट किया और ये ईमेल हो गया। देन यहाँ पर आ जाते हैं और पासवर्ड लिख देते हैं। ओके, देन यहाँ आ जाते हैं और पासवर्ड के साथ हमारा पिन कोड हो गया। ओके, और पिन कोड के बाद एड्रेस हो गया, तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ एड्रेस। और सेम इसी नाम से मैं क्या करने वाला हूँ, उधर से रिक्वेस्ट कीज बनाने वाला हूँ, सो दैट कि एरर आने के चांसेस मिनिमाइज हो जाए। ओके, तो देख लेते हैं और क्या क्या चीजें थी। नेम था, ईमेल था, पासवर्ड था, contact, pin code, address. Okay, actually password को तो यहाँ नहीं रखेंगे हम लोग, यहाँ कॉन्टैक्ट को रख लेंगे, बिकॉज पासवर्ड के लिए तो हम लोग अलग से बनाने वाले हैं चेंज पासवर्ड या अपडेट पासवर्ड का एक पूरा लॉजिक। चेंज पासवर्ड जिसके अंदर यूजर अपना पासवर्ड चेंज कर सकता है पूरा। ठीक है, तो ये चलेगा इधर और यहाँ पर मैं ट्राई कैच चला देता हूँ। ठीक है, ट्राई एंड यहाँ से कर देते हैं DB transaction begin. Okay, transaction begin, begin transaction करके फंक्शन है और ऊपर आप लोगों को क्या करना पड़ेगा, यहाँ यूज करना पड़ेगा यूज डीबी। ठीक है, तो use illuminate support facades slash DB, ये क्या कर रहे हो आप, नेम स्पेस यूज कर रहे हो और ये जो डीबी नाम की क्लास है इस क्लास को आप यहाँ पर यूटिलाइज कर रहे हो सो दैट कि आप क्या कर सको, आप इसके फंक्शंस यूज कर सको। ठीक है, तो DB colon transaction begin, transaction begin में हम लोग ये सारी चीजें डालेंगे। ओके, और फिर हम लोग इस ट्रांजैक्शन को सेव भी कर देंगे।
ओके, तो मैंने ट्रांजैक्शन क्या किया, मैंने अपडेट करवाने के लिए यहाँ एक ट्रांजैक्शन बनाया जिसको मैंने लास्ट में सेव किया, और यहाँ पर मैं कैच बना लेता हूँ, कैच, और यहाँ मुझे एक्सेप्शन हैंडलिंग करवानी है तो मैं ई आर आर करके एक एक्सेप्शनल वेरिएबल बना देता हूँ। तो जो भी एक्सेप्शन आएगी वो इस वेरिएबल में स्टोर हो जाएगी, ठीक है। और हम यहाँ पर लिखेंगे डीबी एंड कमिट। कमिट का मतलब होता है कि जो भी ट्रांजैक्शन हुए, अगर सक्सेसफुली सारा काम हो गया तो ट्रांजैक्शन को क्या करना है, कमिट कर देना है कि वो चीज जो भी हुई है लास्ट ट्रांजैक्शन में उसको फाइनलाइज कर देना है। और यहाँ पर आकर डीबी और रोल बैक ये लिख देंगे, ठीक है। डीबी रोल बैक मतलब कि अगर कुछ एरर आती है तो रोल बैक हो जाना। ये पीछे भी हम लोग कर चुके हैं, मैं फिर से आप लोगों को समझा रहा हूँ कि हर बार ये चीजें जो है वो आप लोगों को इंप्लीमेंट करनी है सो that कि किसी भी टाइप की एरर से बचा जा सके, कोई भी रन टाइम जो एरर्स होती है उनसे बचा जा सके। ओके, तो ये हो गया। और अगर कोई एरर आती है, कोई ट्रांजेक्शन एरर चलती है, तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग यूजर नाम के इस वेरिएबल को नल असाइन करवा देंगे, ठीक है। तो सब ऊपर से सब कुछ सही चल रहा था, मतलब यूजर एग्जिस्ट कर रहा था, यूजर का डेटा मिला, सब कुछ हुआ, बट अगर इस ट्रांजैक्शन के अंदर कहीं भी एरर आई, अगर इस ट्राई ब्लॉक में कहीं भी एरर आती है, तो हम लोग क्या करेंगे, इस ट्राई ब्लॉक को इस कैच में लेके आएंगे और यूजर को नल करवा देंगे। मतलब अब हम लोग यहाँ पर कोड लिखेंगे, ठीक है, ये जो हमारा पूरा ब्लॉक चल जाएगा उसके बाद यहाँ कोड लिखेंगे इफ इज नल यूजर, अगर अभी भी यूजर नल आता है, ठीक है, तो इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब कि कहीं ना कहीं एरर आई थी, तो हमें एरर आई तो यहाँ से एरर का कोड भेजना है, ठीक है। और it may be server internal server error, तो हम लोग यहाँ पर लिख सकते हैं इंटरनल सर्वर एरर, ठीक है, और यहाँ से कोड भेज देंगे 500 का, ठीक है। सर्वर एरर आ रही है इसलिए हम लोगों ने कोड भेजा। और अगर सब कुछ सही चल रहा है तो हम लोग यहाँ से भेजेंगे एल्स, अगर सब कुछ सही है तो हम यूजर को क्या करेंगे, 200 का कोड भेज देंगे और लिख देंगे all okay user data updated successfully, ठीक है। यहाँ लिख देते हैं डेटा अपडेटेड सक्सेसफुली, ओके। तो ये हो गया। यूजर क्या करेगा, डेटा भेजेगा, साथ में एक यूजर यानी जो भी हमारा क्लाइंट साइड पर है वो हमारा यूजर है, इस API के लिए वो यूजर है, ठीक है। तो वो एक डेटा भेजेगा और एक की भेजेगा। जो वो की होगी या जो वो आईडी होगी वो क्या होगी, प्राइमरी की, जिससे हम लोग यूजर का डेटा निकालेंगे। यूजर अगर नल ना हुआ तो हम लोग क्या करेंगे, ये सारा काम करवाएंगे अपडेट का, और यूजर नल हुआ तो हम लोग भेज देंगे कि भाई इस आईडी से कोई यूजर एग्जिस्ट ही नहीं करता है, ठीक है। और फिर हम लोग एक ट्राई का ब्लॉक चलाएंगे ट्रांजैक्शन चलाने के साथ, और ट्राई के ब्लॉक में हम लोग ट्राई करेंगे कि ये जो आ, हमारा कमिट है वो सक्सेसफुली हो पाए विदाउट एनी एरर। अगर कोई रन टाइम पे एरर आती है तो एक्सेप्शन ब्लॉक चलेगा और डीबी रोल बैक हो जाएगा, मतलब जितनी भी चीजें आपके ट्रांजैक्शन में चली थी वो रोल बैक हो जाएगी और यूजर नल हो जाएगा, ठीक है।
अब यूजर अगर नल हो गया तो इसका मतलब कुछ एरर आई थी, और यूजर अगर नल नहीं हुआ इसका मतलब सब कुछ सक्सेसफुली हो चुका है, ठीक है। तो आपको अब डेटा अपडेटेड सक्सेसफुली या इंटरनल सर्वर एरर दोनों में से कोई भी एक मैसेज भेज देना है, ओके। तो ये तो सारा काम हमारे इस एंड से हो गया। अब चलते हैं और इस API के अंदर भी डेटा भेजना शुरू करते हैं। एक बार फिर से मैं सेंड पे क्लिक करता हूँ और देखते हैं कि अगर यूजर एग्जिस्ट नहीं करता है तो ये क्या बता रहा है, यूजर डज नॉट एग्जिस्ट, ठीक है। अगर मैं वन भेज रहा हूँ इधर से, मतलब यूजर एग्जिस्ट कर रहा है बट मैंने अभी कोई डेटा नहीं भेजा है, तो मैंने सेंड किया इधर से, तो देखिए यहाँ पर रन टाइम पर एरर जनरेट होगी, ठीक है। And this is internal server error. ये इंटरनल सर्वर एरर क्या है? इंटरनल सर्वर एरर ये है कि यहाँ पर ये जो डेटा है वो नहीं मिल पाया, ठीक है। मैं इंटरनल सर्वर एरर के साथ में आपको एरर मैसेज भी भिजवा देता हूँ इधर से। एरर मैसेज निकालने के लिए आपको क्या करना है, dollar E R R and get message नाम का इस फंक्शन को यूज करना है, ठीक है। ये जो एक्सेप्शनल हैंडलिंग जब भी की जाती है तो एरर्स को इस तरीके से निकाला जाता है। जो एक्सेप्शन वेरिएबल था, जो एक्सेप्शन हैंडलिंग कर रहा था, उस वेरिएबल के अंदर ये गेट एरर नाम का फंक्शन कॉल करवा देना है, ठीक है। गेट मैसेज नाम का फंक्शन कॉल करवा देना है और देखते हैं एक बार कहाँ पर एरर आ रही है ये। ओके, एक्चुअली मैंने यहाँ सेमी कॉलन लगा दिया था और अब देखते हैं, सेंड पे क्लिक करते हैं फिर से, तो यहाँ पर एरर जो भी है वो दिखा रहा है। देखिए ये बोल रहा है कि कॉलम नेम जो है वो नल नहीं हो सकता, क्योंकि उधर डेटाबेस में मना किया है कि नेम नल नहीं हो सकता, ईमेल नल नहीं हो सकता, और जब आप यहाँ से कुछ नहीं भेज रहे हो तो ऑब्वियसली नल जा रहा है। तो बस अब हम लोगों को क्या करना है, बॉडी में डेटा भेजना है। सो नेम मैं ये भेज रहा हूँ, ठीक है, सब कुछ सेम भेज रहे हैं हम लोग, बस ईमेल में हम लोग छोटा सा चेंज करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर email Bhagirath at the rate WsCube Tech dot com, ये मैंने ईमेल चेंज किया। देखिए जो ओरिजिनल ईमेल था वो क्या था, Bhagirath at the rate Gmail dot com, लेकिन मैंने ईमेल को चेंज करा, बट मैं डेटा सारा भेज रहा हूँ बिकॉज यहाँ हम लोग अपडेट प्रोफाइल का लॉजिक चला रहे हैं, ठीक है। और ईमेल के बाद जो है हमारा वो है कॉन्टैक्ट नंबर, तो ये मैंने कॉन्टैक्ट नंबर भेज दिए, ठीक है। फिर हमारा एड्रेस है, तो एड्रेस मैंने जोधपुर ये लिख दिया सिंपली, और पिन कोड लिखना है इधर, तो pin code three four two double zero one, okay. तो ये हमने सारा का सारा डेटा भेज दिया और अब सेंड पे क्लिक करते हैं यहाँ से, और अब अगर कोई भी इंटरनल सर्वर एरर नहीं आती है, देखिए फिर से इंटरनल सर्वर एरर आ रही है, बोल रहा है कि ये डेटा एम्प्टी नहीं हो सकता। तो अब हम लोगों को चेक करना पड़ेगा कि डेटा एम्प्टी क्यों जा रहा है, ठीक है, ये हम लोगों को पहले चेक करना पड़ेगा। तो जो रिक्वेस्ट वेरिएबल है हम इसको प्रिंट करके देखते हैं और देखते हैं कि क्या इसके अंदर डेटा नहीं मिल रहा है, ठीक है। रिक्वेस्ट वेरिएबल को मैंने प्रिंट किया डाई, और यहाँ पर आपको लिख देना है रिक्वेस्ट ऑल, मतलब कि सारा डेटा मुझे निकाल कर इधर दिखा दे ये। एंड अब हम लोग सेंड पे क्लिक करते हैं तो देखिए एरे एम्प्टी जा रहा है, इसका मतलब कि डेटा यहाँ से नहीं जा पाया, ठीक है, ये जो डेटा है वो यहाँ से नहीं जा पा रहा है। चलिए एक बार चेक कर लेते हैं, हेडर्स में चलते हैं ओके, ऑथराइजेशन में कुछ नहीं है। ओके, तो जब हमने इसको प्रिंट किया तो आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से डेटा जा रहा है, बट हमें डेटा इस तरीके से नहीं चाहिए। अगर इस तरीके से डेटा जाएगा तो हम मे बी इसको एक्सेस ना कर पाए। एक बार यहाँ ट्राई करके देख लेते हैं। नेम एंड सेंड पे क्लिक करता हूँ और देखते हैं अगर नेम एक्सेस हो पा रहा है तो। देखिए नेम एक्सेस नहीं हो पा रहा है तो हमें उस लेवल पे कुछ चेंज नहीं करना है। हमें क्या करना है, यहाँ से डेटा भेजने का तरीका चेंज करना है, हमारे पोस्टमैन से डेटा भेजने का तरीका चेंज करना है। तो किस तरीके से अपन चेंज करेंगे इसको, हम लोग यहाँ से ये जो आप देख रहे हैं X W W W form U R L encoded, हमें इसमें डेटा भेजना है, ठीक है। तो नेम ईमेल, ये मैंने टेस्ट करने के लिए यहाँ लिखा हुआ था नेम ईमेल, और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ Bhagirath at the rate W S cube tech dot com. वो जो ओरिजिनल डेटा मैं सारा भेजना चाहता हूँ वही सब कुछ इधर डाल देता हूँ, और फिर इधर लिख देता है कॉन्टैक्ट, कॉन्टैक्ट में मैं वही कॉन्टैक्ट नंबर्स डाल देता हूँ, और यहाँ पर पिन कोड, ठीक है। फिर यहाँ एड्रेस पे आ जाते हैं। ओके, देख लेते हैं सारा डेटा आ चुका है हमारा, पिन कोड, नेम, एड्रेस सब कुछ आ गया। और अब सेंड पे क्लिक करते हैं तो देखिए अब जो डेटा है वो अलग तरीके से जा रहा है, यूआरएल एनकोडेड जा रहा है put method के अंदर, तो इसलिए ये डेटा आप अब एक्सेस कर पाएंगे। और एक बार यहाँ से इसको हटा देते हैं कोड को, जो कोड प्रिंट कर रहा था मैंने उसको हटा दिया, और अब ट्राई करते हैं, सेंड करते हैं इधर से और देखते हैं। देखिए डेटा अपडेटेड सक्सेसफुली, और स्टेटस में जीरो नहीं जाना चाहिए, ये भी चेंज कर देना हम लोगों को। ओके, जीरो तभी जाएगा जब कुछ सर्वर एरर होगी तब, ठीक है, या जब भी कोई एरर जाएगी तब जीरो जाएगा, वरना स्टेटस में वन जाना चाहिए। ओके, एंड डेटा अपडेट हो चुका है। देखिए ये यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो अब ईमेल चेंज हो गया, देखो Bhagirath at the rate W S cube tech dot com हो गया। हमने फर्स्ट वाले के लिए चेंज किया था, अगर हम लोग सेकंड वाले के लिए चेंज करते हैं तो सेकंड वाले के लिए भी सेम डेटा जा सकता है, क्योंकि अभी मैंने फिलहाल यहाँ पर देखिए यूनिक का कंस्ट्रेंट लगा रखा है, तो वहां से एक एरर आ गई कि डुप्लीकेट एंट्री नहीं हो सकती, Bhagirath at the rate W S cube tech dot com फिर से वहां पर नहीं हो सकता। जो नेम है यूजर का नेम, जो यूजर का ईमेल है वो क्या होना चाहिए, यूनिक होना चाहिए। ओके, सो ये आप इधर से नहीं भेज सकते हैं, सिर्फ फर्स्ट वाले रिकॉर्ड को आप ऐसे अपडेट कर सकते हैं। हाँ, सेकंड वाले रिकॉर्ड को अगर आपको अपडेट करना है तो उसका रेस्पेक्टिव डेटा भेजना पड़ेगा। जैसे यहाँ है W S cube tech dot com, ठीक है, तो यहाँ था info at the rate W S cube tech, तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ queries at the rate W S cube tech dot com, ठीक है। तो ये मैंने ईमेल चेंज कर दिया और अब मैं यहाँ सेंड पे क्लिक करता हूँ। तो अब देखिए मैंने एक नया ईमेल डाला तो उसके लिए काम करेगा और डेटा अपडेटेड सक्सेसफुली आप यहाँ पर जाकर देख सकते हैं, ये डेटा सक्सेसफुली यहाँ से अपडेट हो जाएगा। ओके, तो ये था आपका put method. Put, put method क्या करता है, put method काम करता है सारा डेटा अपडेट करवाने के लिए। मतलब अगर आपको एक साथ बल्क में डेटा अपडेट करवाना हो तो आप put method का यूज करेंगे। Patch method का यूज कब किया जाएगा, जब आपको सिंगल डेटा अपडेट करना हो। तो अभी हम लोगों ने क्या देखा, अभी हम लोगों ने देखा कि पूरा डेटा अपडेट कैसे होता है। अभी इसके बाद हम लोग देखते हैं कि एक सिंगल डेटा को अगर अपडेट करवाना हो तो वो कैसे करवाया जाता है। तो मैं इधर राउट बना लेता हूँ और Patch method यूज कर लेते हैं।
ठीक है। और PATCH के अंदर हम लोग चेंज पासवर्ड करेंगे क्योंकि मुझे सिर्फ पासवर्ड चेंज करना है, ठीक है। चेंज पासवर्ड एंड यहाँ से आ जाते हैं user controller colon colon class और ये लिख देते हैं चेंज पासवर्ड नाम से एक फंक्शन। ओके, तो ये चेंज पासवर्ड नाम से फंक्शन हो गया और ये हमारा यूजर कंट्रोलर हो गया। यहाँ पर आ जाते हैं पब्लिक फंक्शन, ठीक है, एंड चेंज पासवर्ड। अब चेंज पासवर्ड में भी दो चीजें तो मैंडेटरी है, एक तो क्या होगा रिक्वेस्ट में आने वाला फॉर्म डेटा, तो रिक्वेस्ट वेरिएबल, और एक किसका डेटा अपडेट करना है उसकी आईडी, ठीक है, पासवर्ड किसका चेंज करना है उसकी आईडी और रिक्वेस्ट वेरिएबल, ये दोनों चीजें तो फिक्स यहाँ पर होनी ही है। और बाकी सारी चीजें जो है वो मैं एज इट इज लेके आ जाता हूँ क्योंकि मुझे यूजर भी मिलने वाला है और मुझे यूजर को चेक भी करवाना है कि क्या वो यूजर एग्जिस्ट करता है कि नहीं। तो ये मैंने कुछ चीजें जो है वो वहां से कॉपी कर ली, यूजर को चेक करने वाला जितना भी कोड था वो कॉपी कर लिया है और एरर्स भी सेम कॉपी कर लेते हैं हम लोग, जो भी हम लोगों को यहाँ से सेंड करवाने हैं। ओके, तो यूजर डज नॉट एग्जिस्ट ये कॉपी कर लिया और यहाँ हम अपना मेन कोड लिखेंगे चेंज पासवर्ड का, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा क्या होगा, चेंज पासवर्ड वाला कोड आएगा। अब चेंज पासवर्ड में क्या-क्या चीजें होती है, तो चेंज पासवर्ड में पहले जो ओल्ड पासवर्ड है उसको चेक किया जाता है, फिर जो कंफर्म पासवर्ड है और जो हम लोगों का न्यू पासवर्ड है उसको मैच करवाया जाता है और उसके बाद हम लोग क्या करते हैं, उसके बाद हम उसको चेंज करवा देते हैं। तो आप चाहें तो वैलिडेटर भी लगा सकते हैं, बट फिलहाल वैलिडेटर नहीं लगाते क्योंकि बहुत छोटी सी चीज करनी है हम लोगों को। तो हम यहाँ पर लगाएंगे इफ डॉलर यूजर का जो पासवर्ड है, ठीक है, डॉलर यूजर कौन है, जो यूजर मेरा मिला है उस आईडी के बेसिस पे, उसका पासवर्ड जो रिक्वेस्ट में ओल्ड पासवर्ड आया है अगर उसके इक्वल है तो क्या करना है, चेंज करना है, नहीं तो क्या करना है, वरना हमें यहाँ पर से एक एरर थ्रो करवानी है, ठीक है। एरर थ्रो कैसे करवाएंगे, तो ये है एरर, इसको कर देते हैं इधर से थ्रो और 400 डाल देते हैं, 400 एरर कोड भेज रहे हैं यहाँ से, एंड हम बोल देंगे old password does not match, ठीक है, old password does not match, ठीक है। तो ये तो ओल्ड पासवर्ड के लिए हो गया। अगर ओल्ड पासवर्ड मैच करता है तो हम यहाँ पर लगाएंगे if new password and confirm password matches, ठीक है। आप चाहें तो वैलिडेटर लगा सकते हैं, बट वैलिडेटर लगाए बिना ही हम लोग कर सकते हैं, छोटे छोटे से लॉजिक है ये तो। Request and confirm password and इधर लगा देते हैं एल्स, ठीक है। तो अगर न्यू पासवर्ड और कंफर्म पासवर्ड मैच करता है फिर क्या करेंगे हम लोग, चेंज करेंगे। सपोज ये भी मैच नहीं करता तो हम लोग फिर से यहाँ से एरर थ्रो कर देंगे 400 की, एंड हम लिख देंगे new password and old password does not match, ठीक है, sorry new password and confirm password does not match, ठीक है। न्यू पासवर्ड और कंफर्म पासवर्ड मैच नहीं कर रहे हैं। ये सारा डेटा कहाँ से आने वाला है, यूजर के एंड से आने वाला है। यूजर मतलब हमारा जो क्लाइंट एंड है उधर से, ठीक है। और अगर मैच कर जाता है, सब कुछ सही से मैच करता है, तो फिर से वही करना है हम लोगों को। ये मैं कॉपी कर लेता हूँ, फिर से ट्राई कैच का ब्लॉक चलाना है, ओके, इधर आ जाते हैं, एक डीबी ट्रांजैक्शन बिगिन, ठीक है, बिगिन ट्रांजैक्शन नाम से फंक्शन है ये, transaction begin is a event, और यहाँ हम लोग ट्राई करेंगे, यहाँ हम लोग कैच करेंगे, कैच में हम लोग एक्सेप्शन लेके आएंगे, एक्सेप्शन का एक वेरिएबल बना लेते हैं। ओके, तो अगर हम लोगों ने जो पासवर्ड चेंज करना था वो सक्सेसफुली हो जाता है तो हम लोग यूजर को ओके का मैसेज भेज देंगे, मतलब हम लोग यूजर को रिस्पॉन्स दे देंगे कि पासवर्ड चेंज हो चुका है। ठीक है, तो इधर आ जाते हैं एंड न्यू पासवर्ड। अब यहाँ पर कीज देख लीजिए और यही सारी कीज हम लोगों को क्या करनी है, उधर से भिजवानी होगी, क्लाइंट एंड से भिजवानी होगी। ओके, तो यूजर और न्यू पासवर्ड, और अगर न्यू पासवर्ड सक्सेसफुली हो जाता है तो हम लोग क्या कर देंगे, इसको सेव कर देंगे इधर और यहाँ पर डीबी में कमिट करवा देंगे। ठीक है, तो ट्रांजैक्शन कमिट हो जाएगा। अब ये हमारा यहाँ तक का काम हो गया। नेक्स्ट चलते हैं अपन और नेक्स्ट यहाँ से नेक्स्ट आगे चलते हैं। अगर कोई एरर आती है तो सेम चीज हम क्या करेंगे, यूजर को नल कर देंगे। Okay, user equals to null. Also हम यहाँ से यूजर को नल करने के बाद क्या करने वाले हैं, डीबी को रोल बैक करने वाले हैं। ठीक है, सो डीबी रोल बैक, और फिर वही चीज यहाँ लगा देंगे हम लोग वापस, इफ यूजर नल। ठीक है, अगर यूजर नल होता है, मतलब कोई एक्सेप्शन आने के बाद अगर यूजर नल होता है तो हम लोग इंटरनल सर्वर एरर और साथ में वो एक मैसेज भेज सकते हैं, और वरना यहाँ लिख सकते हैं पासवर्ड अपडेटेड सक्सेसफुली। ठीक है, तो बहुत सिंपल सा काम है, वही सारी चीजें हैं जो आप लोग काफी बार कर चुके होंगे, चेंज पासवर्ड के लॉजिक्स काफी बार लगा चुके होंगे, बस उन्हीं लॉजिक्स को अब API में पुट करना है। और अब हमें कोई, अ, व्यू पे कुछ मैसेज नहीं भिजवाना है, अब हमें क्या करना है, रिस्पॉन्स भिजवाना है सिर्फ। तो देखिए पूरा कोड रेडी है और सो ये ओल्ड पासवर्ड कंफर्म पासवर्ड यहाँ से हम लोग भेजते हैं और चेक करके देखते हैं कि कैसे काम कर रहा है ये। तो ये चेंज पासवर्ड नाम से यूआरएल है और Patch method है, ये हो गया Patch method. एंड एक बार फिर से मैं चेक कर लेता हूँ, चेंज पासवर्ड नाम से मैंने लिखा यूआरएल और Patch method है हमारा, और मुझे क्या भेजना है, आईडी तो भेजनी है। ठीक है, तो ये मैंने भेज दी आईडी वन, और पासवर्ड एक बार देख लेते हैं, क्यू डब्ल्यू ई नाम से पासवर्ड है, इसको हम लोगों को चेंज करना है। तो ये सारा डेटा मैंने जो बनाया था उसको हटा देता हूँ और अब इधर डाल देते हैं हम लोग ओल्ड पासवर्ड। सबसे पहले ओल्ड पासवर्ड आएगा, दैट इज क्यू डब्ल्यू ई। ठीक है, उसके बाद आएगा न्यू पासवर्ड। जो न्यू पासवर्ड है वो मैंने आ, कुछ रख दिया one two three four five six. Okay, और फिर हम लोग यहाँ पर लिख देते हैं कंफर्म पासवर्ड। ठीक है, तो ये सारा डेटा मैंने इधर से भेजा और सेंड पे क्लिक कर दिया। तो अगर सब कुछ सही चलता है तो ये डेटा अपडेट हो जाएगा। और अभी ये कुछ यहाँ पर मिस्टेक दिखा रहा है, आ, देख लेते हैं एक बार। ओके, एक्चुअली हम यहाँ पर आईडी डालना भूल गए थे, इस वजह से ये प्रॉब्लम कर रहा था। और अब आईडी डाल दी, सेंड पे क्लिक करते हैं फिर से। ओके, तो पासवर्ड अपडेटेड सक्सेसफुली आ रहा है, वहां पर चल के देख लेते हैं पासवर्ड सक्सेसफुली अपडेट हुआ है कि नहीं।
देखिए अब पासवर्ड यहाँ पर one two three four five six seven आ जाना चाहिए। अब पासवर्ड मैंने चेंज कर दिया और फिर से मैं सेम रिक्वेस्ट हिट करूंगा तो अब इसको बताना चाहिए कि ओल्ड पासवर्ड मैच नहीं हो रहा है, ठीक है, ओल्ड पासवर्ड मैच नहीं हुआ है, ठीक है। तो ओल्ड पासवर्ड को हम लोग सही डाल देते हैं। So let it be one two three four five six seven, और मैं जो न्यू पासवर्ड कंफर्म पासवर्ड है उसमें कुछ गड़बड़ कर देता हूँ और अब फिर से सेंड पे क्लिक करते हैं तो फिर से आप देखेंगे फिर से एरर आ रही है, new password and confirm password does not match, और यहाँ पर 400 आ रहा है, यानी बैड रिक्वेस्ट, ठीक है। ये जो कोड है ना, इनके अपने अपने मतलब है, जो मैं आपको ऑलरेडी काफी बार बता चुका हूँ पिछले काफी वीडियोस में भी, ठीक है। इन सभी के क्या है अपने अपने कुछ ना कुछ मतलब है। जैसे अगर मैं यहाँ 9 डालता हूँ और अब सेंड पे क्लिक करता हूँ मैं, तो अब यहाँ पर आ रहा है ओके, मतलब everything done, password updated successfully. So ये दो चीजें हैं गाइस, पुट और Patch method. पुट का यूज करते हैं जब हम लोगों को काफी सारा डेटा अपडेट करवाना हो, और Patch का यूज करते हैं जब हम लोगों को सिंगल किसी डेटा को अपडेट करवाना हो। तो एक रो है उसमें से सारे कॉलम्स अपडेट करना है तो पुट, एक ही कॉलम को अपडेट करना है तो Patch. ये मेथड्स कुछ इस तरीके से काम करते हैं। सो आई होप गाइस ये कंसेप्ट आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। That's it for this video, thank you so much.